आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। आपके लिए लेके आए हैं तीन बहुत महत्वपूर्ण खबरें फॉर BPCL. ये स्टॉक यहां से बहुत ऊपर जाएगा दोस्तों, इसको छोटे में मत समझिएगा। इसका टारगेट 1000 के ऊपर है। जैसे ही प्राइवेटाइजेशन का कंफर्मेशन आता है तो ये स्टॉक ऊपर की तरफ को चलना शुरू हो जाएगा और 1000 से पहले नहीं रुकेगा। Please consult your financial adviser. अब देखिए यहां पर जब भी कोई कंपनी का प्राइवेटाइजेशन होता है तो Government of India का एक स्टैंडर्ड प्रोसेस है जिसमें बेस्ट एंड फाइनल ऑफर मांगा जाता है। बेस्ट एंड फाइनल ऑफर से पहले क्या होता है, उसमें क्वेश्चन आंसर पूछे जाते हैं। तो आपको जो भी क्वेरी है अपना क्लैरिफिकेशन के लिए फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन बताए जाते हैं दूसरे पार्टिसिपेंट्स को। तो जिसको भी जो क्वेश्चन पूछना है, क्लैरिफिकेशन चाहिए, वो चल, वो डिस्कशन चल रहा है, उससे क्लैरिफिकेशन मिलता है। तो अब यहां पर Government of India ने एक बहुत बड़ा क्लैरिफिकेशन दिया है जो कि इस डील को और भी महत्वपूर्ण बना देता है। डायरेक्ट एफडीआई इन्वेस्टमेंट, इंडिया में डायरेक्ट एफडीआई का बहुत रिस्ट्रिक्शन होता है, बट क्योंकि यहां पर हम लोग चाहते हैं कि भारत से ये BPCL की Government of India चाहती है कि भारत की में फॉरेन कंपनीज आकर इसमें निवेश करें, तो उन्होंने कह दिया है कि यहां पर आप चाहें तो डायरेक्ट टू एफडीआई से निवेश कर सकते हैं। और यही नहीं कि अलाउड किया है, कहा है कि आप 100% तक उसमें एफडीआई कर सकते हैं। और साथ ही साथ में सबसे बड़ी कंडीशन कि कोई कंडीशन नहीं है, आप जिसको मर्जी जैसे मर्जी जहां से मर्जी अरेंज कराइए, चाहे यूरोप से कराइए चाहे यूके से कराइए, बस सिर्फ चाइना और पाकिस्तान की डायरेक्ट एफडीआई मत ले आइए, आप कैसे भी कराइए। तो ये एक स्टैंडर्ड एक्टिवेशन एकदम इसके लिए इंग्रेडिएंट का काम करेगा जो इसको एक्सपेडाइट कराएगा डील को। फाइव बाय फाइव रूल। और देखिए यहां पर आपको हम बताना चाहेंगे, यहां से बहुत ऊपर जाएगा अभी। पेट्रोनेट एलएनजी की बात करें तो पेट्रोनेट एलएनजी यहां पर हो सकता है अपना स्टेक सेल, अपना स्टेक बढ़ाए इसमें। क्यों? क्योंकि BPCL के पास में ऑलरेडी कुछ पेट्रोनेट एलएनजी के साथ में टाई अप है और यहां पर वो अपना स्टेक सेल कर रहा है, तो पेट्रोनेट एलएनजी कुछ हिस्सा डायरेक्टली इससे अपना ले सकता है, जो कि एक दोनों के लिए विन विन पोजीशन होगी। यहां पर पेट्रोनेट एलएनजी को भी फायदा मिलेगा और साथ ही साथ में बैठे हुए आपको BPCL का स्टेक सेल भी कम हो जाएगा उसके रेफरेंस में यहां पर, जो कि एक हमारे हिसाब से इसकी एक बहुत अच्छी पोजीशन बन के रहेगी अगर आप लॉन्ग टर्म में इसके निवेशक हैं। यही पोजीशन इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड की है, उन्होंने भी बिड ऑफर लगा दिया है यहां पर। और ये अपने जो उनके, आपको शायद पता ही हो, BPCL के पास में 15,000 से ज्यादा पेट्रोल पंप है और 5,000 से ज्यादा गैस स्टेशन है। तो ये गैस स्टेशन की बिडिंग के लिए इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड यहां पर अपना काम कर रहा है। अब देखिए जरा कुछ प्राइस एक्शन समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि डील से पहले जो ये प्राइस एक्शन होता है बहुत इंपॉर्टेंट होता है। वापस ये अपने 52 वीक हाई के आसपास पहुंच गया है, 480 के आसपास कल हाई बनाया था इसने, 482 टू बी प्रिसाइज। अब यहां से एक बार इसने क्लोजिंग बेसिस पर 488 का लेवल तोड़ता है तो ये फिर से ऊपर जाएगा और हमारे हिसाब से अब फिर ये 600 का टारगेट अचीव करने की कोशिश करेगा यहाँ पर। तो प्राइस के साथ में वॉल्यूम भी यहाँ पर एक्शन आ रहा है, जो कि टेक्निकली एक कंफर्मेशन दे रहा है कि यहाँ से ऊपर जाने के लिए पॉइज्ड है ये मार्केट के रेफरेंस में। अब देखिए उनको कंप्लीट करना है ये इस साल में, ये स्टेक सेल गवर्नमेंट को पैसा चाहिए और फाइनेंशियल ईयर नहीं, इस कैलेंडर ईयर की बात कर रहे हैं, तो आने वाले 5 महीने बहुत इंपॉर्टेंट है इस सेल को कंप्लीट करने के लिए। Government of India के पास में 53% स्टेक है जो Government of India इसको सेल करना चाहती है। हमारे चैनल का रिटर्न 81% है, तो अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो आपको सारी डिटेल भेज दी जाएंगे, आप मेल पे ड्रॉप कर सकते हैं। अगर हम बुलिंजर बैंड को देखें तो देखिए बुलिंजर बैंड ने यहां पर बहुत अच्छा प्रक्रिया की है, जो डाउनवर्ड पाथ था उसको अपवर्ड पाथ में कन्वर्ट कर दिया है और यहां पर अभी एक रीजनेबल लेवल पर आ चुका है। हमारे हिसाब से बहुत अच्छा सेटअप है इसको ऊपर जाने के लिए। अगर ऊपर का मोमेंटम कंटिन्यू रहता है तो ये 500 सबसे पहला लेवल अचीव करने की कोशिश करेगा, क्योंकि एक राउंड फिगर है। अब अगर आप वीक ऑन वीक चार्ट पर देखें तो देखिए इसका वीकली लो जो बना था 252 मार्च में जो बना था कोविड के टाइम पर, अब ये यहां पर पिछले साल का 2020 का हाई जो बना है 510, वहां तक जाने की कोशिश कर रहा है हमारे हिसाब से और सक्सेसफुल। अगर आप चैनल देखें वीक ऑन वीक के बेसिस पर तो इसने बहुत अच्छा पॉजिटिव अपवर्ड चैनल बनाया हुआ है। ये इस तरह का पैटर्न जब भी स्टॉक में आता है तो लॉन्ग टर्म के लिए वो निवेशकों के लिए अच्छी पोजीशन लेके आता है। देखिए यहां पर अभी चैनल के नीचे के हिस्से में है, यहां से ये ऊपर जाने की कोशिश करेगा ऊपर। और हमारा मेल आईडी ये रहा, आप चाहें तो मेल ड्रॉप कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा। आपके लिए 4 वीडियो प्रस्तुत हैं। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।